Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए नब्बे के दशक की कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद है। उन्नीस सौ सत्तानवे की वो सस्पेंस-थ्रिलर फिल्म जिसे देखने, देखकर पसीने-पसीने हो जाएंगे आप। क्लाइमैक्स में विलन निकलती है हीरोइन। ऑडियंस के बीच इन दिनों साइकोलॉजिकल सस्पेंस और थ्रिलर फिल्मों का काफ़ी क्रेज देखने को मिल रहा है। बड़े पर्दे से लेकर ओटीटी प्लेटफॉर्म तक इस तरीके के कंटेंट वाली फिल्में आ रही हैं। इन्हें खूब पसंद भी किया जा रहा है। अजय देवगन की शैतान हो या फिर Arshad Warsi star web series Asur, critics से लेकर ऑडियंस ने खूब सराहा है। यहाँ हम आपको एक ऐसी साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म के बारे में बता रहे हैं जो उस दौर में बनी जब Bollywood में रोमांटिक और एक्शन फिल्में बन रही थी। यह फिल्म उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई और इसने तीन अलग-अलग कैटेगरी में फिल्म फेयर अवार्ड भी जीते। क्या आप जानते हैं इस साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म और इसकी कहानी? नहीं तो चलिए आपको बताते हैं। साल उन्नीस सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे में आई इस फिल्म को राजीव रॉय ने डायरेक्ट किया था। इसकी स्टोरी भी उन्होंने ही लिखी थी। फिल्म में इतने खतरनाक ट्विस्ट और टर्न्स थे कि ऑडियंस भी कुछ समझ नहीं पा रही थी। इसके क्लाइमेक्स ने सबको हिलाकर रख दिया था। यह साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म महज नौ दशमलव पचास करोड़ रुपए में बनी थी, लेकिन दो घंटे पचपन मिनट की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तैंतीस दशमलव तेईस करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था और इस फिल्म ने नए नवेले एक्टर को भी स्टार बना दिया था। राजीव रॉय के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म में बॉबी देओल ने लीड रोल निभाया और इसमें Kajol और Manisha Koirala भी लीड रोल में थी, लेकिन क्लाइमैक्स में एक हीरोइन, एक जो हीरोइन थी वो विलेन निकलती है। फिल्म का नाम गुप्त द हिडन ट्रुथ है। फिल्म में एक लव ट्रायंगल और एक पॉलिटिक्स को दिखाया गया है। इसमें एक मर्डर मिस्ट्री है जिसके आरोप में बॉबी देओल के किरदार को जेल की सजा होती है और वह सही मुजरिम का पता लगाने के लिए जेल से भागते हैं। वह कई लोगों से इंटेरोगेट करता है लेकिन फिर नाकामयाबी हासिल होती है। आखिर में पता चलता है कि Kajol का किरदार ही मर्डर करता है। बॉबी के किरदार से प्यार करती है, उसकी चाहत में कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। गुप्त द हिडन ट्रूथ ने बॉबी देओल को रातों रात स्टार बना दिया था। उनकी एक्शन हीरो वाली इमेज भी क्रिएट हुई जिसका रिफ्लेक्शन हमें साल उन्नीस सौ निन्यानवे में आई सोल्जर में देखने को मिला। बॉबी की इस फिल्म को भी ऑडियंस ने खूब पसंद किया था। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.